मध्य प्रदेश में बढ़ते कोरोना संक्रमण पर ब्रेक लगाने के लिए प्रदेश सरकार KILL CORONA टू शुरू करने जा रही है। तो वहीं अब इसकी मॉनिटरिंग के लिए शिवराज सरकार ने चार मंत्रियों को तैनात किया है। इसके साथ ही गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने साफ शब्दों में कहा कि सरकार स्वास्थ्य मामलों के फंड में कोई कमी नहीं आने देगी। प्रदेश में कोरोना वायरस का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। शिवराज सरकार ने तय किया है कि प्रदेश में 1 अगस्त से 14 अगस्त के बीच KILL CORONA अभियान पार्ट टू चलाया जाएगा। इस फैसले के बारे में गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि सरकार ने 1 अगस्त से KILL CORONA अभियान पार्ट टू चलाने का फैसला किया है। इस अभियान की निगरानी के लिए सरकार ने चार मंत्रियों की एक समिति भी बनाई है। इसमें गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह, स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी और चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को शामिल किया गया है। यह समिति प्रदेश भर में चलने वाले KILL CORONA अभियान की मॉनिटरिंग करेगी। यही नहीं, गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि स्वास्थ्य हमारी प्राथमिकता है और इसमें कोई कमी नहीं रखी जाएगी।
KILL CORONA पार्ट टू है, जिसका नारा मुख्यमंत्री ने दिया है, संकल्प की कैन जोड़ो और कोरोना से नाता तोड़ो। ये पार्ट टू प्रारंभ हुआ है। इसमें चौदह दिन का प्रतिबंध सभी मंत्रियों पर, सभी सांसदों पर, सभी विधायकों पर है। कोई भी सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं करेगा। किसी भी राजनीतिक दल की, भाजपा, कांग्रेस, सपा, बसपा, माकपा, भाकपा, जितने भी लोग हैं, कोई भी राजनीतिक दल अपनी रैली नहीं कर सकेगा, सभा नहीं कर सकेगा, प्रदर्शन नहीं कर सकेगा चौदह तारीख तक। आज से प्रारंभ हुआ है ये KILL CORONA पार्ट टू, एक तारीख से चौदह तक चलेगा ये। माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि माननीय सांसद, विधायक, माननीय मंत्रीगण अपने विधानसभा क्षेत्र में स्वास्थ्य के उपकरण खरीदें जिनसे कोरोना का लाभ हो सके।
इसी बीच देश में आज से अनलॉक थ्री की शुरुआत हो गई है, जहां अमेरिका में कोरोना वायरस के मरीजों का आंकड़ा सैंतालीस लाख के पार पहुंच चुका है। तो वहीं भारत में भी संक्रमितों का आंकड़ा 16 लाख के आंकड़े को छू गया है, जबकि मध्य प्रदेश में संक्रमण का सेंसेक्स इकतीस हजार पार हो गया है। लिहाजा प्रदेश सरकार ने मंत्रियों का एक जत्था कोरोना कंट्रोल को लेकर उतार दिया है। Bureau report, MP news.